हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं यदि आप iti करने वाले हैं तो कौन से ट्रेड आपके लिए बेहतर होगा। और बहुत से देखिए कैंडिडेट iti करते हैं मैक्सिमम रेलवे में जॉब पाने के लिए, तो कौन सा ट्रेड रेलवे में जॉब पाने के लिए बेहतर होता है ना, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगा iti को क्या होता है। तो iti का मतलब होता है इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, यानी इंडस्ट्री के लिए ट्रेनिंग जो दिया जाता है वो वैसा इंस्टीट्यूट को iti कहा जाता है। अब यदि आप iti में एडमिशन लेना चाह रहे हैं तो बहुत सोच समझ कर एडमिशन लीजिए, क्योंकि आपका ट्रेड ही आगे डिसाइड करता है कि आप कौन से फील्ड में जाना चाहते हैं। यदि आप रेलवे में जॉब करना चाहते हैं तो iti के ऐसे बहुत से ट्रेड है जिसमें रेलवे में आसानी से जॉब आता है। जैसे रेलवे में चार ग्रुप में चार ग्रुप में पोस्ट आती है, यानी कि रेलवे में चार चार ग्रुप होती हैं, group A, group B, group C और ग्रुप डी के लिए पोस्ट आती हैं। तो ITI trade से जो पोस्ट आती है मैक्सिमम जो जॉब आता है ये ग्रुप सी और ग्रुप डी वालों के लिए आता है। अब मैं ये भी बताऊंगा ग्रुप सी में कौन से पोस्ट के लिए जॉब आता है और ग्रुप डी में कौन से पोस्ट के लिए जॉब आता है, और आपको iti में ट्रेड कौन सा लेना चाहिए यदि आप ले रहे हैं तो रेलवे में आसानी से जॉब मिल पाए। देखिए मैं अपनी खुद की कहानी बता रहा हूँ। मैं एक डिप्लोमा होल्डर हूँ जिसका मैं मैंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग से डिप्लोमा किया है गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कानपुर से। और हुआ ये था कि जो वैकेंसी पिछले साल की आई थी, पिछले बार जो रेलवे लोको पायलट की, असिस्टेंट लोको पायलट और टेक्नीशियन की, उसमें मैं फॉर्म को भरा हुआ था। और मैं बताऊं इलाहाबाद का जो मेरिट गया था 68 के आसपास गया था और मेरा जो नंबर था 67.8 था, ठीक है, पॉइंट टू के वजह से मेरे मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया। वहीं पे देखिए, वहीं पे टेक्नीशियन पोस्ट जो iti से थे मिनिमम 45 मार्क्स लाके, 100 में 45 मार्क्स लाके उनका सिलेक्शन हो गया। तो ये आपके ऊपर डिसाइड करता है, यदि आप iti कर रहे हैं तो आपको ये सोच समझ कर, सोच समझ कर एडमिशन लेना चाहिए कि कौन से ट्रेड से लें। मैं यहाँ पे ट्रेड की लिस्ट कुछ बता दे रहा हूँ, यदि आप iti में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इन ट्रेड में यदि आप लेंगे तो फ्यूचर में काफ़ी बेहतर होगा। सबसे पहले मैं बता दे रहा हूँ, यदि आप देखिए बिजली से संबंधित वर्क करना चाहते हैं, जैसे कि इलेक्ट्रिकल से संबंधित यदि आपको वर्क करने का पसंद है तो आप iti में ट्रेड ले सकते हैं, Electrician Trade ले सकते हैं, वायरमैन ट्रेड ले सकते हैं और इलेक्ट्रॉनिक्स ट्रेड ले सकते हैं, जिसमें रेलवे में काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी आती है। यदि आप मैकेनिकल फील्ड से जॉब करना चाह रहे हैं और यदि आपका इंटरेस्ट मैकेनिकल वर्क में है, यांत्रिक वर्क में है, तो आप फिटर ले सकते हैं, टर्नर, मशीनिस्ट, वेल्डर। उसके अलावा उसके अलावा mechanic motor vehicle, diesel mechanic, tractor mechanic, ये ट्रेड भी आप ले सकते हैं, जो कि आपके रेलवे में जॉब के लिए काफ़ी वैकेंसी यहाँ पे निकलता है iti के लिए। तो यदि आप रेलवे में असिस्टेंट लोको पायलट की जो वैकेंसी होती है, इसमें देखिए बहुत ही ज़्यादा मार होता है। इसमें डिप्लोमा वाले भी फॉर्म को फिल करते हैं और iti वाले भी, और मैक्सिमम डिप्लोमा वाले बाजी मार ले जाते हैं, क्योंकि iti की जो लड़के होते हैं मैक्सिमम नॉन टेक्निकल पे फोकस कम करते हैं या उनकी पढ़ाई की लेवल जो होती है कम होती है। इस वजह से जो असिस्टेंट लोको पायलट की जॉब है वो मैक्सिमम डिप्लोमा वाले ले लेते हैं, सिलेक्शन ले लेते हैं। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं कि ITI वाले भी असिस्टेंट लोको पायलट नहीं बन पाते हैं। यदि आपका trade fitter, turner, machinist, welder, mechanic motor vehicle, diesel mechanic, tractor mechanic इत्यादि से हैं, इन ट्रेड से आप आपने ITI किया हुआ है तो आपको भी आसानी से सिलेक्शन मिल जाता है असिस्टेंट लोको पायलट पे। और जो देखिए ये तो फिक्स रहता है, असिस्टेंट लोको पायलट के लिए आप फॉर्म भरे तो इन ट्रेड से ITI कर ले रहे हैं तो काफ़ी बेहतर रहता है। और दूसरी बात देखिए, आपके पास असिस्टेंट लोको पायलट बन जाते हैं तो बेहतर है, लेकिन आपका दूसरा ऑप्शन आ जाता है यही, या ITI से आपने रेलवे में फॉर्म भरा हुआ है तो टेक्नीशियन आसानी से बन जाते हैं। टेक्नीशियन मेरे समय में बताऊं, मेरा एक खुद का फ्रेंड है जो ITI किया था मैकेनिक मोटर व्हीकल से और 45 नंबर पे उसका सिलेक्शन हो गया है टेक्नीशियन पोस्ट पे। तो देखिए ITI की जो कोई भी कोई भी जॉब होता है, रेलवे डिपार्टमेंट में या इसरो या डीआरडीओ, इसमें जो मेरिट लिस्ट बनता है ना ITI लेवल का, बहुत ही कम बनता है, बहुत ही कम जाता है, बहुत ही लो जाता है। तो आप सोचिए यदि आप ITI कर ले रहे हैं तो आप में रेलवे में अप्रेंटिस यदि कर ले रहे हैं, ITI करने के बाद रेलवे में अप्रेंटिस कर ले रहे हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिलता है कि आपको जो रेलवे की वैकेंसी है, जैसे ग्रुप डी की वैकेंसी है तो उसमें 20% तक आपको छूट भी मिलता है। तो अलग-अलग बीस, दस परसेंट, बीस परसेंट ऐसे छूट मिलता है जहाँ तक अप्रेंटिस कर लेते हैं। और सबसे ज़्यादा जो पोस्ट आता है ग्रुप डी में आता है। ग्रुप डी में ITI वालों के लिए काफ़ी ज़्यादा पोस्ट है। उसके बाद असिस्टेंट लोको पायलट और टेक्नीशियन में ITI वालों के लिए भरमार होता है। तो एक बार मैं आप लोग को पुनः बता दूं कि सबसे ज़्यादा आप लोग को ITI करना होगा तो electrician, electronics, wireman, fitter, turner, machinist, welder, ठीक है, mechanic motor vehicle, diesel mechanic, tractor mechanic से आप ITI करिए। इन ट्रेड से यदि आप कर रहे हैं तो रेलवे में सबसे ज़्यादा वैकेंसी इन्हीं ट्रेड पे आता है। और इनके अलावा रेलवे में तो आता ही आता है। इन सभी ट्रेड से आपको इसरो, डीआरडीओ, ठीक है, एलएमआरसी, यूपीपीसीएल, यूपीआरवीएनएल, इन सब में भी देखने को मिलता है। इनके अलावा न्यूक्लियर पावर कॉरपोरेशन जो है, जैसे कि एनपीसीआईएल हो गया, एसडब्ल्यूबी हेवी वाटर बोर्ड हो गया, उसके बाद भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर हो गया, ठीक है, और आईजीसीएआर हो गया, इंदिरा गांधी एटॉमिक रिसर्च सेंटर वाला, तो वो सभी वैकेंसी आपको देखने को मिलेंगे इन ट्रेडों से कर ले रहे हैं। तो ये ट्रेड मानकर चलिए सदाबहार ट्रेड है जिसमें आपको वैकेंसी हर क्षेत्र में देखने को मिलता है और आपका लाइफ सेट रहता है यदि आप अपने ट्रेड पे फोकस करते हैं तो। खैर, मैं यह इस वीडियो में रेलवे में बात करने वाला था, तो रेलवे में आपको वैकेंसी सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है तो ग्रुप डी पोस्ट पे मिलता है। उसके बाद ग्रुप सी, जो कि ग्रुप डी है ये फोर्थ लेवल का है, और ग्रुप सी में भी ITI लेवल के काफ़ी वैकेंसी आती है, जैसे कि टेक्नीशियन पोस्ट हो गया, उसके बाद आपका असिस्टेंट लोको पायलट आ गया, ये काफ़ी बेहतर होता है। और ग्रुप सी से ही प्रमोट होकर ग्रुप बी में जाते हैं और ग्रुप ए में जैसे कि ग्रुप बी हो गया, सी हो गया, इसमें जेई वगैरह की वैकेंसी आती है तो वो डिप्लोमा और बीटेक वालों के लिए रहता है। तो यहाँ पे iti में आप लोग को समझ में आ गया होगा कौन कौन से ट्रेड से आपको iti करना है। एक खास गाइज और मैं आप लोगों से एक चीज़ बताना चाहता हूँ, मेरा खुद का एक व्लॉगिंग चैनल है और उस व्लॉगिंग चैनल पे मैं अपनी डेली का व्लॉग डालता रहता हूँ। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से जाकर मेरे व्लॉगिंग चैनल को भी सब्सक्राइब और सपोर्ट कर दीजिएगा। और देखिए iti यदि आप कर ले रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा कि आने वाले सभी अप्रेंटिस की नोटिफिकेशन आपको देता रहता हूँ। साथ में आप लोग की तैयारी, रेलवे की तैयारी हो गई और एच डब्ल्यू बी यानी कि हैवी वाटर बोर्ड की तैयारी हो गई, N P C I L nuclear power corporation India limited की तैयारी हो गई, ठीक है, आई जी सी ए आर का हो गया। ये सभी तैयारी आपको iti लेवल के सभी, अ, सभी क्षेत्र की तैयारियां इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को करवाता रहता हूँ, ठीक है। और कोई क्वेरी रहता है तो आप मुझे Instagram पे मैसेज कर दीजिएगा। और देखिए iti से मैक्सिमम स्टूडेंट जो है हमारे Telegram Channel और Telegram Group में ज्वाइन है, तो आप भी उसमें ज्वाइन करिए। लगभग 2000 स्टूडेंट तक ज्वाइन हो चुके हैं, आप भी ज्वाइन करिए, उनसे डिस्कशन करिए उनसे। देखिए एक चीज़ है, ग्रुप में यदि आप ज्वाइन हो रहे हैं तो आपको अदर अदर क्षेत्र में भी iti पे से कौन कौन सा जॉब आता है उसमें नोटिफिकेशन मिल जाता है, क्योंकि लड़के, अ, हर स्टेट से उसमें ज्वाइन है, तो हर स्टेट में जो जॉब निकल कर आता है iti लेवल का तो वहाँ आसानी से पता चल जाता है और आपको भी आसानी से पता चल जाएगा। तो आज के लिए वीडियो में इतना ही। iti के बाद आप लोग iti में जो ट्रेड में बताया हूँ उसी में चूज कर लीजिएगा। अदरवाइज आप जो भी ट्रेड चूज करना चाहते हैं घर के लोगों से पूछ कर या अपने रिलेशन से, तो वो भी पूछ कर एडमिशन ले सकते हैं। हालांकि जो ट्रेड मैं यहाँ पे बताया हूँ वो रेलवे की जॉब के रिगार्डिंग और अदर जॉब के रिगार्डिंग में बताया हूँ, जो कि सबसे ज़्यादा वैकेंसी देखने को मिलते हैं। आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching this video guys.